Hi friends, welcome back to my channel. Last video जो हमने बनाया था फीड मैनेजमेंट के ऊपर, तो उसमें मैंने एक टॉपिक लिया था कि फीड का जो एल्कलिनिटी और जो एसिडिटी है, एसिडिक एल्कलाइन पीएच के ऊपर हमने डिस्कस किया। तो उसके ऊपर बहुत से लोगों ने पूछा सवाल कि ये पीएच, ये फैक्टर ये बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है पर हमें समझ में नहीं आ रहा है, तो इसके ऊपर एक टॉपिक कुछ बनाइए, वीडियो बनाइए तो हमको बहुत हेल्प होगी। तो मुझे लगा कि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, so I started working on this. तो मैंने इसके ऊपर एक प्लान किया है कि एक वीडियो बनाएंगे आज, तो इसके ऊपर मैं पूरा अभी आज बताऊंगा। तो ये आखिर तक वीडियो देखिए, आपको ये क्या कॉन्सेप्ट है and how much it will important role कितना प्ले करता है डाइजेशन में, ये मैं आज आपको समझाऊंगा। तो देखिए, पीएच क्या होता है, उसका हाइड्रोजन लेवल रहता है, पीएच Potential Hydrogen. तो ये हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है डाइजेशन में। हर चीज़ का पीएच होता है, मतलब कोई सॉलिड रहेगा, लिक्विड रहेगा, हर चीज़ का पीएच रहता है। मतलब अगर सॉइल का देखेंगे, कोई वेजिटेबल्स ग्रो करना है तो उसका भी पीएच चेक किया जाता है। अगर hydroponic fodder ग्रो करना है या वेजिटेबल्स ग्रो करना है तो उसमें भी पीएच चेक किया जाता है, क्योंकि hydrogen molecules plays very important role. अगर वही अगर हम कैटल्स के बारे में या गोट्स के बारे में, डाइजेशन के बारे में अगर ये अगर इन करेंगे पॉइंट पीएच का, तो इसमें ये कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखिए, अगर कैटल्स के बारे में या गोट्स के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसके अंदर जो मतलब कैटल का या गोट का जो ब्लड रहता है उसका पीएच क्या है, 7.35, मतलब it is alkaline. मैंने ये लास्ट वीडियो में भी बताया था, वापस अभी बताता हूँ कि 1 टू 6.9 ये एसिडिक होता है, 7 न्यूट्रल होता है, 7.1 टू 14 ये होता है अल्कलाइन। तो जो पीएच अगर आप चेक करेंगे इससे आपको पता चलेगा, अगर वो 3 दिखा रहा है तो that means it comes under acidic zone, अगर वो 7 के आगे दिखा रहा है 8 9 तो मतलब वो अल्कलाइन जोन में आ रहा है। कैटल्स का और गोट का अगर आप बॉडी का स्ट्रक्चर या उनका जो कुछ भी चेक करेंगे तो उसका जो पीएच है 7 के आगे रहता है। उनका जो ब्लड है वो भी 7.2 से 7.28 या 7.35 के आसपास है। आदमी का भी इन जनरल उतना ही है। तो मैंने ये बताया था कि आपको जो उनको खिलाएंगे अगर वो अल्कलाइन होगा, उनका जो बॉडी का पीएच है ब्लड का 7.35 के आगे वाला जो उनको खिलाएंगे तो उनको डाइजेशन में बहुत हेल्प आउट होगा, क्योंकि वो इजीली डिजॉल्व हो जाता है बॉडी में, उनको डाइजेशन में तकलीफ नहीं आती है। अगर वो फीड, अगर कुछ फॉडर या कुछ फीड आप खिला रहे, कॉन्सेंट्रेट खिला रहे, अगर वो बहुत हाईली एसिडिक है तो उनको डाइजेशन में प्रॉब्लम आ जाता है और उसका रिजल्ट आपको दिखता है। उनको एसिडिटी होता है इन ह्यूमन बींग्स, इसको एसिडिटी बोलते हैं, और अगर कैटल्स के अंदर बात करेंगे तो उसको एसिडोसिस बोलते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि उनको जो आप खिला रहे हैं वो 7.35 के आगे होना चाहिए। पर अभी ये बोलना तो आसान है कि हर चीज़ आप अल्कलाइन खिलाइए, पर बेसिकली हर चीज़ आप अल्कलाइन खिलाने के लिए जाएंगे तो इतना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है।
तो कभी कभी आप एसिडिक फूड भी कुछ हो जाता है, मतलब ग्रीन फॉडर भी खिलाते हैं, कोई थोड़ा कुछ कॉन्सेंट्रेट खिलाते हैं लोग एक दो किलो, तो वो चल जाता है। वो कैसा चल जाता है मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली आदमी आदमी का या फिर कैटल्स का, we will focus on cattles and goats. तो उनका जो सलाइवा होता है, देखिए वो रूमिनेंट एनिमल्स है, वो they chew their fodder, okay. तो जब वो फॉडर खाते हैं, जो इन करते हैं, तो बेसिकली वो सब हर चीज़ उनके बॉडी के अंदर जाता है। और आफ्टर फिर वो क्या करते हैं, रेस्ट करते हैं या फिर खड़ा रह के वो क्या करते हैं, वो वापस फॉडर मुंह में निकाल के दे स्टार्ट च्यूइंग। तो होता क्या है, जब अगर उन्होंने कुछ थोड़ा कुछ एसिडिक फूड या फॉडर जो खाया है वो बाहर निकालने के बाद when they start chewing the fodder, तो उनका जो, जो सलाइवा रहता है that is alkaline, वो ऑलमोस्ट 7.4 7.5 के आसपास उसका पीएच है। तो क्या होता है, जब वो च्यूइंग चालू करते हैं तो एसिडिक जो फॉडर रहता है वो उसमें क्रश हो जाता है और वो पूरा मिक्स हो जाता है, तो उसका प्रॉपर्टी बदल जाता है। तो when they start chewing तो उसका क्या होता है, जो एसिडिक फॉडर है, अगर फॉर एग्जांपल कोई ड्राई फॉडर या ग्रीन फॉडर है, वो एसिडिक, क्योंकि सबका नेचर अलग अलग होता है, तो वो एल्कलाइन में कन्वर्ट हो जाता है और फिर वापस वो बॉडी में जाके वो जूस, एल्कलाइन जूस पूरा बॉडी में एब्जॉर्ब होता है। पर होता है कि कोई लोग सप्लीमेंट्स खिलाते हैं या फिर होल सीड्स खिलाते हैं या फिर क्रश सीड्स खिलाते हैं, तो वो बेसिकली एसिडिक होता है। तो होता क्या है, जब ये सीड्स होल सीड्स बॉडी में या क्रश सीड्स बॉडी में जाते हैं तो वो वापस उनको बाहर निकालने में तकलीफ होती है। तो वो बॉडी के अंदर इन जब होता है तो they for them it is very difficult to remove in, मतलब मुंह में लाके वापस उसको च्यू करना उनको डिफिकल्ट हो जाता है सीड्स में। आप बहुत से बार देखेंगे जब उनका जो काउडंग रहता है या फिर गोट के अंदर उनका जो मैन्योर रहता है उसमें आपको होल सीड्स दिखते हैं। उसका रीज़न ये है कि वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं। तो उनको वो जो अगर आपका उनके बॉडी में अगर 20-30% अगर एसिड इन भी हो गया तो उनका जो बाय नेचर वो च्यूइंग हैबिट की वजह से उसको कन्वर्ट करते हैं एल्कलाइन में और फिर वो उसको इन करते हैं। सेम इन केस ऑफ अगर ह्यूमन बीइंग के बारे में बात करेंगे, हम बोलते हैं ना कि अगर आप जो कोई कुछ खाना खा रहे हैं तो उसको चबा के खाइए, ऐसा बोलते हैं कि उसको अगर 32 टाइम्स आप अगर चबाएंगे तो वो आपको डाइजेस्ट होगा। इसका मतलब ये है कि अगर आप एसिडिक फूड खा रहे हैं या, या कुछ अगर कोई नॉनवेज भी खा रहे हैं, अगर आपको उसको सही से चबा के खाएंगे, क्योंकि बेसिकली नॉनवेज ये एसिडिक होता है, तो उसको चबा के आप खाएंगे तो आपको तकलीफ नहीं होगी। अगर आप चबा के नहीं खाएंगे, सीधा निगल जाएंगे, तो उसको आपको अंदर जाके एसिडिटी होने का चांसेस ज़्यादा है। तो same in case of cattles, अगर उनको चबाने के लिए मिलेगा ही नहीं वो कॉन्सेंट्रेट, तो उनके बॉडी में जाके क्या होता है, वो एक साइड में बैठ जाता है और उससे क्या होता है, गैसेस डेवलप हो जाता है, क्योंकि वो प्रॉपर फर्मेंट नहीं हो सकता। उससे क्या होता है, धीरे धीरे गैस बढ़ना जाता है, फिर उनका पेट फूक जाता है या फिर उनको डाइजेस्टिव, डाइजेशन में थोड़ा तकलीफ आ जाता है। तो उससे होता क्या है, धीरे धीरे उनका बॉडी एसिडोसिस के इसके अंदर ट्रोमा में जाता है। तो hence it is very important कि अगर आपके कैटल्स को अगर एसिडोसिस के आपको बचाना है, उनको डाइजेशन अच्छा करना है, तो उनको एसिडिक फूड कम इन करो। अभी क्या है, कोई लोग उनको सिर्फ ड्राई फॉडर खिलाते हैं और बेसिकली फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट रोज का जो फीड है वो कॉन्सेंट्रेट पे होता है। तो बेसिकली कॉन्सेंट्रेट जो होता है वो सीड्स के थ्रू ही बनाया जाता है, तो उसमें एसिडिक लेवल हाई होता है। आप कभी भी देखिए, अगर उनका जो ड्रॉपिंग्स है, आप कैसा जजमेंट लगा सकते हैं कि उनको डाइजेशन हो रहा है कि नहीं, और वो जो आप उनको खिला रहे हैं वो एसिडिक है कि अल्कलाइन है। उनका जो ड्रॉपिंग्स रहेगा आपको उसमें दिखेगा कि एक तो उसका कलर बहुत अलग रहता है, अगर उनका जो ड्रॉपिंग है उसमें वाटर कंटेंट भी हेवी रहता है और उसका एक गंदा स्मेल भी आता है फर्मेंटेड। तो आप वो फार्म में जाएंगे तो आपको इमीडिएटली पता चलेगा कि समथिंग इज रॉन्ग। उनका जो काउडंग रहता है बहुत गंदा रहता है। अ-, अच्छा कैटल का या फिर गोट का जो डाइजेशन आप कैसा, अ, जज कर सकते हो, उनका जो मैन्योर होता है वो अच्छा खासा सॉलिड होता है, उसमें वाटर कंटेंट बहुत कम होता है और वो सॉलिड रहता है। उनका जो केक रहता है जो काउ का, तो वो भी बहुत अच्छा रहता है, तो और उसका स्मेल भी गंदा नहीं आता अच्छा। तो from this you can make out कि उनका जो डाइजेशन लेवल है अच्छा है। कोई डॉक्टर भी अगर आपके फार्म पे आता है तो वो पहला देखता है कि काउ का या बफेलो का या गोट का डंग का क्वालिटी चेक करते हैं, उससे ऊपर वो जजमेंट लगाते हैं कि उनको डाइजेशन लेवल कैसा है। फिर वो पूछते हैं कि उसको, उसको आपने कितना कॉन्सेंट्रेट खिलाया या फिर कुछ, कुछ, अ, दाना खिलाया क्या, क्योंकि देखिए मैंने, मैंने हमेशा हर वीडियो में बताता हूँ कि उनको आप दाना मत खिलाए क्योंकि वो उनको डाइजेस्ट नहीं होता है। और ऑल सीड्स, जितना भी सीड्स है, लिग्यूम्स है, जो करधान बोलते हैं ना, पल्सेस, जितना भी रहता है, बाय नेचर 99% सब एसिडिक है। अगर वो उनके बॉडी में जाएगा तो जो डाइजेस्ट नहीं होता है वो एसिड में कन्वर्ट होता है और उनको एसिडोसिस होता है। इन केस ऑफ कैटल्स वो थोड़ा सर्वाइव कर सकते हैं, आप उनको बचा सकते हैं, they give lot of time to help them. But in case of goats, अगर गोट्स को एसिडोसिस हो गया तो इट इज़ वेरी डिफिकल्ट, आप गोट्स को इतना स्पेंड भी नहीं कर सकते और उन वो इतना टाइम भी नहीं देते उनको बचाने के लिए। इमीडिएटली वो एक दिन में, दो दिन में उनको, अ, एसिडोसिस का अटैक इतना बढ़ जाता है कि वो एक दो दिन में उनकी डेथ हो जाती है। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जो उनको खिलाएंगे उसका नेचर एल्कलाइन होना चाहिए maximum. In case of goats तो आपको थोड़ा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि आप कभी भी ध्यान में रखिए, अगर ये जो फीड वाले भी रहते हैं ना, जो फीड बेचते हैं या फिर जो अगर आप ट्रेनिंग जाएंगे तो उसके अंदर भी वो बोलते हैं कि अगर उनको खिलाना ही है आपको कुछ क्रश सैंड, अ, सॉरी, अ, क्रश का जो सीड रहता है वो भी खिलाना है, तो आप उनको फिफ्टी, फिफ्टी ग्राम खिलाइए, हंड्रेड ग्राम खिलाइए। कोई ऐसा नहीं बोलेगा एक किलो खिलाइए, दो किलो, क्योंकि उनको मालूम है by nature it is acidic. अगर वो उनके बॉडी में इन होगा तो उनको प्रॉब्लम होने वाला है डाइजेशन में। तो वो भी कभी सजेस्ट नहीं करेंगे कि वो आप ज़्यादा खिलाइए। उनको मालूम है कि गोट मैक्सिमम फिफ्टी, हंड्रेड ग्राम, वन फिफ्टी ग्राम अकॉर्डिंग टू their body weight वो डाइजेस्ट कर सकते हैं। इन केस ऑफ कैटल्स, अगर काउ के बारे में बात करेंगे तो दो से तीन किलो के आसपास अगर आप कोई फीड या कॉन्सेंट्रेट खिला रहे हैं जो एसिडिक है बाय नेचर, वो उसको वो कन्वर्ट कर सकता है in alkaline. In case of buffalo दो से चार केजी के आसपास वो कर सकते हैं। मतलब हर एक किसी का एक कैपेसिटी है, अगर उसके अगर आप खिला रहे हैं तो फिर आपको इमीडिएटली उनके जो ड्रॉपिंग्स में है आपको उनका रिजल्ट दिखेगा। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जो आप उनको फीड खिला रहे हो, जो फॉडर खिला रहे हो, उसका नेचर बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि फीड सप्लीमेंट वाले जो रहते हैं ना, जो फीड बेचते हैं, ओके, वो उसके ऊपर बैग के ऊपर बहुत ऐसा गर्व से लिखते हैं कि इसमें प्रोटीन 20% है, 25% है। मैं उनको सजेस्ट करूंगा कि कभी भी आप उसके ऊपर ये लिखिए कि आपका फीड का पीएच क्या है। They will never, because they know कि उनका फीड है एसिडिक, इसलिए वो कभी वो डिस्प्ले नहीं करेंगे। जो प्रोटीन है, जो फैट है, वही डिस्प्ले करेंगे। तो कौन क्या करता है वो बात अलग है। आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि आप जो आपके कैटल्स को, गोट्स को खिलाते हैं, उनके अगर आपको डाइजेशन की सीरियसली अगर उनके बारे में सोचना है तो उनका फीड जो है, फॉडर जो है, वो उसका पीएच क्या है। हल्का सा एसिडिक हुए तो चल जाता है, पर उसका एक प्रमाण है, उससे अगर ऊपर गया तो उनको तकलीफ हो सकती है। तो होप मुझे ऐसा लगता है कि पीएच ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ होगा। इसके ऊपर भी अगर कुछ डाउट है एसिडिक या एल्कलाइन इसके ऊपर, तो आप मुझे ये आप कमेंट कर सकते हैं। अगर उसको कुछ और आगे कुछ, कुछ भी दूसरे सवाल भी रहेंगे तो मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना के आपको जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में आपको वो टॉपिक के साथ आऊँगा। ये मैक्सिमम लोगों तक ये एल्कलाइन और एसिडिक ये, ये वीडियो है, उनको शेयर करिए। अगर आप नए हैं मेरे चैनल को तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए। अगले टाइम वापस नए वीडियो के साथ आएंगे, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.